आखिरकार 11-12 दिन वेट करने के बाद में आलसी मैडम ने अपना व्लॉग डाल ही दिया। यस मैडम यानी कि मैन चाइल्ड मदर अपने नए व्लॉग के साथ में रेडी हो गई और इस व्लॉग में डाला क्या है इसको हम पूरी तरह से रिव्यू करेंगे। इस व्लॉग में उन्होंने फ़ोन खोने का ड्रामा से लेकर अपनी टूटी फूटी ज्वेलरी गिव अवे करने का प्लान किया है। देखिए कितना बड़ा दिल है उनका कि अब वो गिव अवे करने के लिए आ रही है। तो इसमें कंप्लीट रिव्यू करेंगे और इसकी और पीछे की स्टोरी जो आपको पता नहीं लगती वो सब हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। जो लोग चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ subscribe कर लें और बेल आइकन दबा दें जिससे कि आने वाली video की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल जाए। और प्लीज़ आप अपने अच्छे अच्छे comment ज़रूर किया करें, आपके कमेंट्स पढ़ के बड़ा मज़ा आता है और साथ साथ हमें नए video बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। व्लॉग के रिव्यू के साथ में हम करेंगे रियलिटी टेस्ट, जो कि इनके कमेंट्स आते हैं, जो नॉर्मल comment आते हैं उससे हटकर क्या कमेंट्स आ रहे हैं, इनके व्यूअर्स क्या कह रहे हैं इनके बारे में, वो भी हम रिव्यू करेंगे अभी। चलिए शुरुआत करते हैं शुरू से। इस तरह से डब्बा और फनी जो है निब्बा निब्बी वाली हरकतें करते हैं, इसी तरीके से ब्लॉग के शुरुआत में दोनों के दोनों निब्बा निब्बी वाली हरकतें कर रहे हैं कि वो पहले से ही मतलब कि मुझे क्या बोलना है और क्या क्या तुमको बोलना है, कि क्योंकि इतने दिन से व्लॉग नहीं आया है तो उसकी झिझक मिटाने के लिए वो कह रहे आपस में बात कर रहे हैं कि भाई मैंने तुमसे बोला था ना कि वो व्लॉग डाला है कि नहीं डाला, वो मैडम कह रही है नहीं डाला, और फिर उसके बाद में वो बैक में वो क्लिप भी लगा देती हैं। अरे मैडम किसको इंटरेस्ट है इस बात में कि तुम्हारा व्लॉग आया कि नहीं आया, और पिछली बार आपने क्या कह दिया था, आप डालने की कोशिश कर रहे थे, क्यों नहीं डाला, किसी ने पूछा तो नहीं है ना आपको। अब इस तरीके से बनावटी निब्बा निब्बी की हरकतें करते हुए अच्छा नहीं लगता और बहुत ही बुरा दिखाई देता है। पर क्या करें फ्रेंड्स, क्या करें, व्लॉग तो बनाना ही है तो कुछ ना कुछ तो डालना ही है। तो शुरुआत में फिर यही करके जो है अपनी झेप मिटाई जाए और फिर आगे चला जाए। और जनाब ऐसे बन के पूछ रहे हैं जैसे उन्हें कुछ पता ही नहीं है कि इसने व्लॉग डाला है नहीं डाला है। अरे वो व्लॉग अगर डाला होता तो क्या आपको नहीं पता होता? वो बात दूसरी है कि हाँ आपको सच में नहीं पता होता, क्योंकि इसके व्लॉग में डल गया आपके मुंह से निकला हुआ नाम बच्चे का और आपने फिर उसको व्लॉग को हटवाना पड़ा। भाई रामलाल कौन है, श्यामलाल कौन है, ये पता हो ना पता हो, अपने घर में क्या हो रहा है वो ज़रूर पता होना चाहिए। अब देखिए बिरयानी का क्या हाल हुआ था वो तो हम जनाब के व्लॉग में देख ही चुके हैं कि किस तरीके से एक मम्मी ने तो फटाफट फटाफट बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है, और दूसरी मम्मी खाने के बाद में और उसके बाद में उनका जो मुंह बना है उसका हाँ अच्छा है। तो जो बात पहले से जानते हैं मैडम वो दोबारा रिपीट करने से फ़ायदा क्या है। अच्छा क्या कहा, अच्छा व्लॉग में कुछ तो दिखाना है, अच्छा लेंथ भी बढ़ानी है, चलो ठीक है डाल दिया डाल दिया। तो अब बारी आती है जनाब की, और जनाब अपना जो है दिखाना शुरू कर देते हैं कि झलक ख़त्म हुआ है और उसके बाद में एक्सरसाइज वगैरह कुछ नहीं करी, अब मैं जिम करने जा रहा हूँ, तो वो उन्होंने कुछ वेट पुट ऑन कर लिया है। आप देख लीजिए भाई कितना खाया है, पूरे के पूरे रमज़ानों में इतना खाया है इतना खाया है कि रमज़ान की जो बरकत होती है कि इबादत करें और अपने शरीर को करेक्ट करें और उनकी बॉडी पार्ट्स को पूरा रेस्ट दें, जिससे कि वो अपने न्यू सेल्स जनरेट कर सकें। भाई ये सब नहीं होने वाला, इनसे ना हो पाएगा। और मैडम इतने ध्यान से सुन रही हैं, इतने ध्यान से सुन रही हैं, कान लगा के सुन रही हैं, बिल्कुल कान बिल्कुल उधर और चेहरा कहाँ पर, कैमरे की तरफ, और सोच रही हैं कि अब मैं क्या ऐड करूँगी, क्या ऐड करूँगी, क्या ऐड करूँगी। तो उन्होंने दिया एक लालच कि अब वो एक पुडिंग बनाने वाली हैं। तो जनाब ने बता दिया कि उस दिन की तो बहुत ख़राब बनी थी, क्योंकि नहीं वो ब्रेड की थी। आजकल पता नहीं क्यों मैडम को क्या हो गया है कि अपनी चीज़ें बिगाड़ बिगाड़ के और गलत बता बता के खुश हो रही हैं। यानी ये डब्बा से ये सब सीख लिया है कि कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन आपको जो ये सब चीज़ें बतानी है। एक subscriber ने हमें डीएम करके बताया था कि जो डब्बा है, क्या आपको लगता है कि चौंतीस साल की, इकतीस साल की ये जो लेडी है, इसको वाकई में चने भिगोने नहीं आते हो, वाकई में इसको अंडा फोड़ना नहीं आता हो? ऐसा नहीं है। ये जानबूझ के अपने लोगों के साथ में एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए ये सब चीज़ें दिखाती है और ख़ुद अपने आप को भोला बना बन जाती है और फिर उसके बाद बेबी वॉइस में बोलेगी। तो जो जो लोग इसको वो इसकी इन हरकतों से एंगेजमेंट अपना बढ़ा लेते हैं। तो इस तरह से video के ऊपर एंगेजमेंट बढ़ जाता है और वो video जो है ज़्यादा trending हो जाती है। तो लगता है मैडम ने भी वो सब काम सीख लिए हैं और अब वही करने की कोशिश कर रही हैं, कॉपी। आजकल दोनों कोई मौका चूकते नहीं है। अब क्या है, वो सॉरीटो से लेके पूरा का पूरा तो नहीं आ रहे, लेकिन जब भी मौका मिलता है तो अपने रोस्टर्स को वो जवाब देते हैं या फिर उनको उकसाते हैं कि देखो अब देखो ये बना बिगाड़ दिया है तो अब आपको कहने का मौका मिलेगा कि इस पे तो ये भी बनाना नहीं आता, ये कैसे बनाती है, कैसे रहती है। बॉस जो अपने इन्फ्लुएंसर होने के नाते आप जो दिखाते हो और उसका जो असर पड़ता है लोगों पर, उसी बीच को हम जो है यहाँ कवर करते हैं कि क्या दिखाना चाहिए, क्या नहीं दिखाना चाहिए। और वैसे भी आपको तो आइडियल बनने की आदत है ना। देखो वो फ़राह को देखो, फ़राह वो बिल्कुल नॉर्मल तरीके से व्लॉगिंग कर रही है और इसीलिए उसके बहुत जल्दी अब एक लाख होने वाले हैं। ऐसे लगता है कि उसकी मोनेटाइजेशन तो पहले ही ऑन होगी, अब उसका लगता है कि सिल्वर बटन भी बिल्कुल फटाफट आ ही जाएगा। वो जिस तरह से नॉर्मल बिहेव करती है और बोलती है कि मेरा भाई साजिद कुत्ता जो मेरा रखे हुआ पीस जो होता है, ये कहता है कि इधर देखो, और उसको बाद में उठाकर मुंह में रख लेता है। कितने नॉर्मल तरीके से अपनी इंसिडेंट्स को कवर करती है वो। वो आपकी तरह से आइडियल नहीं बनती कि ये सारी बातें नहीं बोलनी है, नहीं बोलनी है या क्या करना है। भाई जो होता है वही अगर आप दिखाओगे तो रियल व्लॉग बनेगा। कुछ सीखो बजाय इसके कि दूसरों को गालियाँ दो, दूसरों को बुरा भला करो, कुछ सीखो, व्लॉगिंग सीखो। आई थी तुमसे ही फ़ायदा उठा के चली गई और तुमको ही सिखा रही है, भाई वाह मान गए। और हाँ मैडम, ये दोबारा दोबारा ना एक ही बात को रिपीट मत किया करो। जनाब के व्लॉग में वो हिट मी क्या क्या करता था और कैसे आप उससे खेला करती थी, ये ऑलरेडी उसमें भी आप रिपीट कर चुके हो। अब वर्ड बदल के वही चीज़ यहाँ पे भी रिपीट कर रहे हो। क्या कहा, लेंथ बढ़ानी है, अच्छा ठीक है डाल दो। कम से कम सूखों को कुछ पानी तो मिलेगा जो तरस रहे हैं तुम्हारे व्लॉग के लिए।
और अब एज़ यूजुअल मैडम आ गई हैं अपने किचन में और खाना बनाना शुरू कर दिया है। अब आप ध्यान दीजिए, आप खाना बना रही हैं क्योंकि व्लॉग अपना शूट कर रही हैं तो इसलिए दुपट्टा उनके सर पे है। इससे पहले हमने कितनी सारी बार दिखा दिया है, कोई दुपट्टा उपट्टा और जनाब के व्लॉग में भी कुछ नहीं था। अब इस समय दो दुपट्टा तो फिर दोबारा से इसमें आ गया है। तो क्या दुपट्टा फैशन में है मैडम, या आप वक्त के हिसाब से यूज़ करती हैं? और हाँ, इनकी कुकिंग को बहुत ज़्यादा सीरियसली मत लीजिएगा, ये टाइम पास करने के लिए जो कुकिंग अपनी जो बीच बीच में ये डाल देती हैं। अब देखिए इसमें बच्चे के लिए कुछ खाना बना रही हैं और वो भी कुकर और इन सब में बना रही हैं। इनके ही व्यूवर्स ने एक ने कहा है कि कम से कम उसका इतना सा खाना बनता है, उसको कुकर में ना बनाया करें आप। और अब निक्कू दादा लेकर आए हैं एक नॉन स्टिकी पैन लेकर आए हैं और मैडम उसको बड़ा अचंभे से देख रही हैं कि भाई इसमें ये क्या बना हुआ है, ये नीचे को क्यों है और पीछे जो बना हुआ है क्या मैडम जानती नहीं है कि ये क्या इंडक्शन हीटर का नाम नहीं सुना मैडम ने क्या? वो जो बनाया गया है वो इंडक्शन के लिए बनाया गया है। पर लगता है मैडम को तो करनी है डब्बा की कॉपी। और इसके बाद में होती है वो हिस्टोरिकल इवेंट। हिस्टोरिकल इवेंट मतलब कि वो फ़ोन का गिर जाना। मैडम फ़ोन ऊपर रखकर बच्चे के साथ में खेल रही हैं, बच्चे को हंसाने की कोशिश कर रही हैं ताली बजा बजा कर। लेकिन ये देखो ना, बच्चे को इतनी आदत हो गई है फ़ोन की कि वो पूरे इंसिडेंट में फ़ोन की तरफ देखता रहा, वहाँ देख कर हंसता रहा, मैडम की तरफ कभी-कभी पलट कर देखता था, लेकिन निगाह उसकी फ़ोन की तरफ रहती थी। लगता है जादू फिल्म की तरह जैसे वो धूप धूप चिल्लाता रहता था, ऐसे लगता है ये फ़ोन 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 चिल्लाएगा। और उसके बाद में मैडम का गिर जाता है फ़ोन। अब देखिए मैडम की अकल देखिए, अपने जो चम्मच वगैरह हैं उन्हें जोड़ जोड़ के उस फ़ोन को निकालने की कोशिश कर रही हैं। घर के अंदर सबसे बढ़िया हथियार जो होता है सबसे पहला वो होता है वाइपर। और लोग बस सबसे पहले वाइपर या ऐसी कोई लंबी चीज़ को देखते हैं जो कि बेसिकली आराम से उस चीज़ को निकाला जा सके। अब देख लीजिए मैडम, आपने कैसा तो बेड बनवाया है और किस तरह से उसकी फिटिंग करवाई है। इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि कभी भी उसके नीचे से सफाई होती नहीं होगी और ना सफाई करने का कोई प्रॉपर प्रोविज़न होगा। ऐसे ये तो फ़ोन गिरा है, ऐसी और भी बहुत सारी चीज़ें होती होंगी जो कि वहाँ से गिर जाती होंगी और वो इनके हो सकता है इतने ज़्यादा काम की नहीं होती होंगी, तो वो क्या वो इकट्ठी होती रहती हैं। ऐसा अक्सर होता है कि बेड के नीचे गिरी हुई या साइड से गिरी हुई चीज़ें उठाई नहीं जाती क्योंकि वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती या फिर कई बार आपकी नज़रों में भी नहीं आती। इससे पता चलता है कि आपने कितने कंसर्न के साथ में ये वाला घर बनाया है और इसकी जो डेकोरेशन है या इंटीरियर को डिज़ाइन किया है। बच्चे को एक बार फिर खाना खिला रही हैं तो आप देखो उनके हाथ की एक उंगली भी साबुत नहीं है। साबुत मतलब मेरा ये है कि साफ़ नहीं है, सारी की सारी उंगलियां पूरी की पूरी जो खाना खिला रही हैं उसमें सनी हुई हैं। तो ये ऐसे खाना खिलाती हैं अपने बच्चे को। अब कई व्यूअर हमारे साथ आ जाते हैं बात करने के लिए, उसका बच्चा है वो जैसे मर्जी करे, भाई जैसा मर्जी कर रहे तो व्लॉग ना डाले उसका। उसका अगर व्लॉग डालेगा और लाखों लोग देखेंगे और उसको अच्छा और बुरा समझेंगे तो उसके ऊपर तो बात की ही जाएगी।
और अब इसके बाद में मैडम की निकलती है एंटीक ज्वेलरी, और ज्वेलरी वो वहाँ पे फैला फैला कर दिखाती हैं कि मेरी ज्वेलरी है जो मैंने कभी पहनी है कभी नहीं पहनी। मैडम अगर नहीं पहनी तो ये टूटती कैसे हैं ये ज्वेलरियाँ? कोई भी ज्वेलरी आपने पूरा सेट, एक सेट पूरा भी साबित नहीं दिखाया है, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्रैक है या कोई पार्ट मिसिंग है, ऐसा कुछ है। और फिर अल्लाह भाई क्या कहें, कितना बड़ा दिल किया है मैडम ने कि वो अब गिव अवे करेंगी, और किसका करेंगी, उसका करेंगे जो उनके पास में टूटी फूटी चीज़ें पड़ी हुई हैं जिनको अब वो ठीक नहीं कराना चाहती और चाहती हैं कि वो किसी को दे दें। अब देख लीजिए, इतना ही है इनका दिल कि ये क्या देना चाहते हैं और लोगों को, और वो वही लोग जिनसे हक से कभी वोट मांगने चले जाते हैं, कभी दुआ करने चले जाते हैं, और कभी जो है उनसे हर चीज़ की डिमांड करने लगते हैं कि नहीं हमारा तो हक बनता है। अब देखिए उनका हक नहीं बनता, जब गिव अवे की बारी आई तो आपके दिल से क्या छूट रहा है? आपके दिल से कुछ भी नहीं छूट पा रहा। यही हाल तो डब्बा का है और यही हाल इनका है। और जनाब ने तो एक फ़ोन दे के उसके बाद में छुट्टी पाई कि चलो मैंने तो कर दिया, अब मेरा होमवर्क पूरा हो गया, अब मुझे तो कुछ पता नहीं है ना मेरे को कुछ आगे करना है। तो वाहवाही लूटना, एंगेजमेंट बढ़ाना, अपने आप को अच्छा करके दिखाना कि भाई हम किसी से पीछे नहीं है, और फिर वो धीरे से सरका देना और उसके बाद में गायब हो जाना, तो ये इनका एक ट्रेंड बन गया है। अच्छा, एक और ट्रेंड बना है, अक्सर ये तीन चार क्वेश्चन जो है पुटअप कर देते हैं लोगों को बहकाने के लिए और उनका एंगेजमेंट बढ़ाने के लिए, जैसे कि खाने का कि मैं ये कैसे करूँ, ये वाला खाना कैसे बनेगा, बच्चे के लिए क्या किया जाए, और अब ज्वेलरी के लिए पूछ रही हैं कि गिव अवे करूँ या ना करूँ। भाई ये चीज़ें जो ना जो टूट फूट जाती हैं ये गिव अवे में नहीं दी जाती, ये तो आप अपने आप ही चुपचाप बिना किसी को बताए हुए किसी उपयुक्त पर्सन को, यानी जिसको लगे कि भी हाँ इसको, इसके पास ये चीज़ें हैं नहीं और ये आसानी से इसको मिलेंगी नहीं, तो चलो इसको दे देते हैं, वो खुश हो जाएगा। तो ऐसी चीज़ के लिए भी आप अपने व्यूअर से पूछ रहे हो कि दे दें या ना दें। कभी-कभी ऐसी चीज़ें भी पूछ लिया करिए मैडम कि मुझे नमाज़ सीख लेनी चाहिए कि नहीं सीख लेनी चाहिए। अब आपके व्यूवर्स हैं तो डेफिनेटली उनका भी तो कुछ हक बनता है ना, उनसे ऐसी ऐसी बातें भी कभी पूछ लिया करिए। तो अब एक रियलिटी चेक लेते हैं इनके व्यूवर्स का, जिन्होंने कि इसमें डिफरेंट टाइप के कमेंट्स किए हैं। अब ये पहला शॉट देखिए। हेलो दीपिका मैम, प्लीज़ अपने मॉम और डैड के साथ में एक व्लॉग अपलोड करना प्लीज़, बहुत नाइस हैं आपके मॉम और डैड। यार तुम तो बहुत शरारती हो, तुमने <laughs> मजाक मजाक में इतनी बड़ी बात कह दी। जो कभी घर आने पर, यानी पापा जब घर आते हैं तो मम्मी गायब हो जाती हैं, और जब मम्मी होती है तो पापा नहीं आते हैं। आप कह रहे हो कि दोनों को दोनों को एक साथ ला दिया जाए, यानी कि रूस और अमेरिका एक साथ लड़ाई के मैदान में। मान गए आपकी शरारत को। चलिए अगर मैडम ये पॉसिबल करके दिखा सकें तो बहुत ही अच्छी बात होगी। एक और comment देखिए स्क्रीन के ऊपर। Faiza has such a डरावना laughter style, she could easily give Ravan a tough competition.
भाई इसमें तो कोई शक की बात नहीं, रावण को कंपटीशन देने वाला कोई अगर कोई है तो यही मैडम है। या फिर शोले में जो गब्बर की हंसी थी भैया, उसको भी कंपटीशन दिया जा सकता है तो वो यही दे सकती हैं। चलिए अगला comment देखते हैं। अब भी शोएब सर कोई ज़रूरी बात करते हैं, whenever he tries to talk something meaningful, something useful, उसी वक्त आपको लाफ्टर अटैक आ जाता है और शोएब सर की बात जो है बीच में अधूरी रह जाती है। ऐसा आप जानबूझ के क्यों करते हैं? देखिए जो व्यूअर्स हैं वाकई में इस लाफ्टर अटैक के आदी नहीं हैं और वो काफ़ी हद तक जो है इस पर अब ट्रोल करना शुरू कर दिया है। हमने बहुत सारे comment ऐसे देखे हैं जो कि इनके लाफ्टर अटैक के अगेंस्ट आते हैं। सिमिलरली एक और इसके ऊपर comment है और वो comment भी ले लेते हैं। Deepika, I think you are a little bit depressed, laughing too much without any reason seems awkward sometimes, I hope you get well soon. भाई काफ़ी लोग जो है इस बात को कहते हैं कि तो ये नॉर्मल नहीं है और ये जो है डिप्रेस्ड होने की निशानी है, तो इसलिए जो इसका कोई ना कोई इलाज कराना चाहिए। सिमिलरली इन्होंने भी अपनी चिंता यहाँ पर दे दी है। तो ये था कुछ रियलिटी चेक इनके व्यूज़ के ऊपर। ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ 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 comment ज़रूर कीजिए। जैसा भी आपको लगता है, अच्छा लगता है तब भी और बुरा लगता है तब भी। शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।